Good morning students, this video is all about class second, class second पेटा ये आपका chapter 1 है computer का वो मैं आज बता हो रही हूं आपको जिसमें मैंने बता दिया था CPU के बारे में, कि CPU क्या होता है, CPU का full form होता है central processing unit अब हम बात करते हैं mouse की, कि mouse क्या होता है, a mouse has three buttons on it, एक mouse में तीन बतन होते हैं ये, what is this, this is a mouse, यहाँ पर देखिये one, two and ये बीच में, तो हमाई कितने बतन होए, one, two, three, three buttons होए, फिर देखिये a mouse has three button on it, एक mouse में तीन बतन होते हैं, it is used to point, move and select any object on the computer screen or monitor, इसका उप्योग computer screen और monitor पर किसी भी वस्तु को इस्थांतरित करने और चुनने के लिए किया जाता है, a mouse also helps us to draw picture and play games, mouse की मदद से हम क्या करते हैं, चित्र बना सकते हैं और game भी खेल सकते हैं, जब हम mouse के use से ये जो three buttons हैं, इनके use से हम क्या है, कोई भी picture हम क्या है, अच्छे से draw कर सकते हैं, और उसमें हम game भी खेल सकते हैं, तो mouse क्या है, mouse के बिना हम कोई movement नहीं करा सकते हैं, mouse से जिधर भी हमें कोई भी चीज़ सेलेक्ट करनी है, वो mouse के ही through होगी, कहाँ पेचाना है, और किसी भी वस्तु को इधर से उधर तक करने के लिए या चुनने के लिए हम mouse का उप्योग करते हैं, तो आज के लिए इतना ही thank you students,